Hello students, आज में फिर आप लोग का कर्सी राटिंग का जो वीडियो है वो लेकर आ गया हूँ हमने हमारे प्रीडियस वीडियो में A2, AE तक, A से लेकर E तक हमने सिखा था A, B, C, D, E और आपको मैंने यहाँ पर वो बना कर बज़ा था कि हमको कर्सी राटिंग में हूँ A, B, C, D और E कैसे लिखते हैं? अब आज आप देखोगे कि F से लेकर J तक मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है तो F, G, H, I, J यहीं यह पांच वर्ड मैंने यहाँ लिखा है तो आईए हम अब आगे बढ़ते हैं F की तरफ तो यहाँ पर F जो है वो हमको कैसे लिखना है? आप यहाँ पांच देख सकते हो कि एक पॉइंट है पॉइंट से हमको इसको उपर की ओर ले जाना है फिर इसको यू लेना है लेकर हमको इसको नीचे ब्लू लाइन तक लाना है और इसको इस तरह से कर देने का है यह हो गया F अब है G की बारी तो G है वो दिख रहे हैं आपको काफी बड़ा है तो उसमें कुछ नहीं यहाँ से पॉइंट लेना है फिर उपर की ओर जाना है फिर वहाँ से नीचे की ओर आना है फिर हमको यह बन गया G अब है H तो H जो है वो काफी सिंपल है तो उसको इस तरह से नीचे की ओर आना है और उसको यू कर देना है फिर हमको और एक लाइन लेना है उसको यू करना है फिर जो है वो क्या है हमको यू करके यू ले जाना है तो बन गया H फिर आती है I की बारी तो इसमें I जो है वो थोड़ा different है आप देखी सकते हो और दिखने में भी अच्छा लग रहा है तो उसी तरह से हमको जो I है उसको यहाँ से उपर की ओर उपर से नीचे ऐसे I उसके बादे J तो ऐसे उपर की ओर से फिर आपको नीचे की ओर ले जाकर फिर इसको यू करना है तो यह क्या बच गया है हमारा J तो आपने देखा F for fish, G for grape, X for hand, I for ice cream और J for jug यह 5 वर मैंने बनाना सिखाया तो आप लोगों को भी अपने non-book में इसको practice करना है कितने time? 5 time यानि कि F जो है वो आपको 5 time बनाना है, G जो है वो आपको ना पता 5 time बनाना है, H जो है वो 5 time बनाना है, I है उसको 5 time बनाना है और J है तो उसको भी 5 time बनाना है यानि आप लोग इसकी पैक्टिस घर में करोगे जो आपकी करसी रैडिंग की नॉट्बूक है उसके अंदर ठीक है तो फिर आज के लिए मेरा जो यह वीडियो है यहीं तक है फिर मैं आपको नेक्स वीडियो में मिलूँगा इसके आगे के वर्ड लेके तब तक के लिए बाइ